नमस्कार मित्रों, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ और सानंद होंगे। आप सबों के सुख, शांति और समृद्धि की मैं ईश्वर से कामना करता हूं। प्रत्येक दिन की तरह उपस्थित हूं आज फिर से एक नए नायाब वीडियो में। मैंने बहुत सारे stocks आपको बताए हैं जिन्होंने लगभग 110% तक के आपको गेन अब तक दिए हैं, और वो भी सिर्फ एक डेढ़ महीने के अंतराल में। तो उसी फहरिस्त में आज मैं कुछ और ऐसे stocks की चर्चा करना चाहूँगा जिन्होंने बहुत बड़े-बड़े हाई बना दिए हैं, और वो stocks भी बताऊंगा और उनके लेवल्स भी बताऊंगा और उनके जो नए टारगेट्स हैं वो भी बताऊंगा। बने रहिए वीडियो में और हर एक स्टॉक को प्रॉपरली देखिए और समझिए, तभी आप जान पाएंगे कि इनके प्रॉपर लेवल्स क्या हैं और इनमें कैसे ट्रेड करना चाहिए। चलिए बढ़ते हैं वीडियो की ओर। मैं बात करूंगा पांच ऐसे स्टॉक की जिन्होंने बहुत ही भयंकर परफॉर्मेंस दिया है ओवर द पीरियड, और कुछ ने तो इतने ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दिए हैं कि आपको खुद भी विश्वास नहीं होगा जब तक कि आप मेरे उन वीडियोस को पीछे जाकर नहीं देखेंगे। अगर आप, मैं वीडियोस का नंबर बताऊंगा, डेट बताऊंगा, आप जाकर उन वीडियोस को देखिएगा मैंने उनको कब आप लोगों के लिए रिकमेंड किया था और कितने भयंकर रिटर्न्स उन्होंने आप लोगों को बहुत थोड़े समय में, एक डेढ़ महीने के अंदर अंदर दिया है। देखिए, सबसे पहले मैं बात करना चाहूंगा ALKYL AMINE की। आ, ये वीडियो नंबर 12 है। ALKYL AMINE 13 नवंबर को मैंने आप लोगों को रिकमेंड किया था। कितने पे रिकमेंड किया था? लगभग 3300 पर, और वहां से बढ़ते हुए 13 नवंबर को 3300 पर था और 5600 का लेवल टच करता है ये। कब? 6 जनवरी को। यानी कि सिर्फ 53 डेज के अंदर अंदर इसने आपको जो रिटर्न दिया है वो माइंड बॉगलिंग 65% के आसपास का रिटर्न दिया है। 65% रिटर्न 53 डेज में। देख रहे हैं आप? मेरे इस चैनल का नाम Top Share Ideas यूं ही नहीं है। मुझे कोई चलते हुए ख्याल नहीं आया था कि मैंने Top Share Ideas रखा अपने चैनल का नाम। मैं हमेशा ऐसे ही स्टॉक आपको बताता हूं, ऐसे ही स्टॉक में मैं खुद डील करता हूं और आपको भी रिकमेंड करता हूं जो बहुत ज़बरदस्त मोमेंटम में होते हैं और उनमें चलने का बहुत बड़ा पोटेंशियल होता है। सिर्फ टॉप परफॉर्मिंग या टॉप मोस्ट परफॉर्मिंग stocks में ही मैं डील करता हूं और आप लोगों को भी रिकमेंड करता हूं। तभी देखिए इस फहरिस्त में कितने सारे एग्जाम्पल्स हैं, मैं आपको वो भी दिखाऊंगा। ऑसम इंटरप्राइजेज ने 80% का गेन आपको दिया है, देख रहे हैं 80% का गेन दिया है। मैन इंडस्ट्रीज ने आपको 60% का गेन दिया है, और कितने दिनों में? बहुत थोड़े थोड़े दिनों में, 15 दिन, 20 दिन, महीने भर के अंदर अंदर। जियोजीत फाइनेंसेस ने 38 के लेवल से 64 तक आपको लगभग 60% का गेन इसमें भी मिला है। और उसके बाद देखिए हिंद फूड्स ने, हिंदुस्तान फूड्स ने 907, 907 रुपए से चलकर 1700 का लेवल टच किया, 92% का गेन यहां पर भी आपको मिला है। गोकुल एग्रो 18 नवंबर को मैंने बताया था, वहां से 110% का गेन इसने दिया है सिर्फ और सिर्फ डेढ़ महीने के अंदर अंदर। इसने 13 रुपए से 27 रुपए 50 पैसे को टच किया, 13 रुपए से चलते हुए, और सिर्फ डेढ़ महीने के अंदर। पीएनबी सत्ताईस रुपए पर मैंने आपको रिकमेंड किया था, 42.5 को इसने टच किया सिर्फ 35 दिनों के अंदर या something like this. Union Bank ये भी 25 रुपए पर मैंने रिकमेंड किया था, वहां से चौंतीस रुपए का लेवल ये टच करता है। पीएनबी और यूनियन बैंक दोनों में ही 40-40 परसेंट के गेन मिले हैं आपको। मोइल 130 पर मैंने रिकमेंड किया था, वहां से लगभग 160 के आसपास पहुंच जाता है ये, और इसमें जो गेन मिला है लगभग 25 परसेंट का, और वो भी कितने दिनों में, बहुत थोड़े दिनों में, लगभग 20 से 25 दिनों के अंदर अंदर। अब मैं आपको दिखाता हूं, अब मैं वापस आपको लिए चलता हूं आ, उन उन stocks की ओर जिसकी हम बात कर रहे हैं। ALKYL AMINE 53 डेज में 65 परसेंट। उसके बाद नेक्स्ट स्टॉक देखिए LTTS। LTTS को मैंने, ये वीडियो नंबर 49 है, वीडियो 49 में मैंने आपको बताया था, और ये बताया था आपको 19 दिसंबर को, 19 दिसंबर को मैंने रिकमेंड किया था आपको। और देखिए LTTS 1700 के लेवल से लगभग 2700 के लेवल तक चला गया, और इसमें जो आपको गेन मिला है ये मिला है माइंड बॉगलिंग 60 परसेंट के आसपास का गेन, देख रहे हैं। तो इसीलिए मैं कहता हूं कि मेरे जितने भी stocks होते हैं मैं बहुत रिसर्च करके आप लोगों के लिए लाता हूं, और बहुत इन डेप्थ एनालिसिस करके तमाम जगहों से डाटा कलेक्ट करके उनको रिसर्च करके ही आप लोगों को स्टॉक बताता हूं, और इतने भयंकर परफॉर्मेंस मेरे स्टॉक तभी देते हैं। इसलिए इन सब के बदले आपसे एक छोटी सी अपेक्षा होती है, एक छोटी सी विनती कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और शेयर करेंगे अपने मित्रजनों परिवारजनों के साथ, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि नोटिफिकेशंस भी आपको मिलते रहें। अब मैं आपको तीसरे नंबर के स्टॉक की ओर लिए चलता हूं जिसका नाम है SKF। SKF में आज ही 20 परसेंट का अपर सर्किट लगा था, 20 परसेंट का। SKF मैंने आपको बताया था आ, वीडियो नंबर फोर सेवेंटी सिक्स में, वीडियो 76 में, यानी कि आज से लगभग 15-16 दिन पहले, यानी कि 12-14 ट्रेडिंग सेशंस में SKF उस समय 1700 के लेवल पर चल रहा था और वहां से उठ के आज ये 2400 के लेवल पे पहुंच गया है। समझ रहे हैं, सिर्फ 12-14 ट्रेडिंग सेशंस में जो इसने माइंड ब्लोइंग रिटर्न आपको दिया है वो दिया है लगभग 50 परसेंट के आसपास, और आज इसमें 20 परसेंट का जोरदार अपर सर्किट लगा था। इसी तरह मैं आपको GUJRAT GAS के बारे में भी बताना चाहता हूं। GUJRAT GAS मैंने आपको बताया था, आ, ये था वीडियो नंबर 26, ठीक है, वीडियो 26 में बताया था, और 360 के लेवल पर मैंने आपको रिकमेंड किया था। वहां से बढ़ते हुए आज इसमें भी 20 परसेंट का अपर सर्किट था, 20 परसेंट का अपर सर्किट था, यूसी लिख रहा हूं मैं, इसमें भी SKF में भी यूसी था, अपर सर्किट था, और 20-20 परसेंट के अपर सर्किट। इस इस बात से आपको अंदाजा लगना चाहिए कि मेरे जितने स्टॉक होते हैं उनमें कितना जबरदस्त ग्रोथ पोटेंशियल होता है। तो 360 के लेवल से ये 450 के लेवल तक आज इसने टच किया, और इसमें जो आपको गेन परसेंटेज मिला है 25 परसेंट का।
ठीक है। और कितने दिनों में ये भी बता दे रहा हूँ आपको। मैंने इसको रिकमेंड किया था आपको 28 नवंबर को, और 28 नवंबर से अगर आज आप काउंट करें और आपको जो गेन मिला है 70 दिनों में 25% का माइंड ब्लोइंग गेन मिला है। शक्ति पंप्स को मैंने रिकमेंड किया था आपको 390 के लेवल पर, और 390 से चलता हुआ ये 450 को टच करता है। और ये था मेरा वीडियो नंबर, ये था मेरा वीडियो नंबर 74, यानी कि आज से सोलह सत्रह दिन पहले, यानी कि चौदह फोर्टीन फिफ्टीन ट्रेडिंग सेशंस पहले, फोर्टीन फिफ्टीन मैं रफली लिख रहा हूँ, ट्रेडिंग सेशंस में इसने आपको गेन दिया है कितना, माइंड बॉगलिंग ट्वेंटी परसेंट का गेन दिया है, चौदह पंद्रह दिनों के अंदर दिया है, ज़्यादा पुरानी बात नहीं है। चौदह पंद्रह दिन ही मैंने ये वीडियो डाला था, क्योंकि अभी आज ये वीडियो 92 चल रहा है और ये वीडियो 74 है, आप देख रहे हैं अठारह दिन हुए, इसमें से सैटरडे संडे निकाल दीजिए, चौदह पंद्रह ट्रेडिंग सेशंस में आपको बीस परसेंट का गेन दिया है इसने, देख रहे हैं। इनको कैसे आप नेक्स्ट ट्रेड करेंगे ये बताता हूँ। देखिए ALKYL AMINE, ALKYL AMINE की बात करते हैं। ALKYL AMINE इस समय 5000 के लेवल पर है और मेरे विचार से इसमें ट्रेड ना करिए, मैंने पहले भी कहा था शायद, जहाँ तक मुझे याद है, इसमें ट्रेड करने की बजाय इसको एक मतलब एक लॉन्ग होराइजन के लिए रखिए। 4500 से 4700 के आसपास कहीं मिल जाए तो उस रेंज में इसको खरीदिए और इसको रखिए अपने पास, क्योंकि लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छा रिटर्न देगा। इसके fundamentals बहुत ही ज़बरदस्त हैं, बहुत ही ज़बरदस्त। दूसरा देखिए, जो दूसरा स्टॉक मैं बता रहा हूँ आपको, यह है LTTS। ये भी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के ग्रेड का ही अभी 2500 के आसपास चल रहा है, पहले 2700 के आसपास चला गया था, फिर वहाँ से नीचे गिरकर रेट लगभग 2500 के आसपास इसका प्राइस इस समय चल रहा है। ये भी किसी बड़े फॉल में आपको अगर 2200 के आसपास मिल जाता है तो वहाँ पर इसको खरीदिए और इसको भी लॉन्ग टर्म के लिए रखिए। ये सब, ये, ये सारे stocks जो मैं आज चुन कर लाया हूँ आपके लिए, ये लॉन्ग टर्म में रखने लायक हैं, इनको कभी बेचिए मत। ये वो रत्न हैं जो जिनका, जिनकी कीमत कभी कम नहीं होती, जिनकी कीमत हमेशा बढ़ती रहेगी। तीसरे नंबर का स्टॉक देखिए GUJRAT GAS। GUJRAT GAS जो है ये आप लोगों को इस समय करीब करीब 440 के आसपास इसका अभी प्राइस चल रहा है। कहीं अगर प्राइस गिरे इसका, अगर यहाँ कंसोलिडेट करता है, हालांकि इसमें बहुत ज़बरदस्त मोमेंटम है, जब तक आप सोचेंगे कि इसको पकड़े तब तक ये आगे निकल जाता है, ऐसी स्थिति है इसकी। तो लगभग 400 के आसपास मिले तो इसको एक्यूमुलेट करिए। अभी एक बात मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा कि जो भी पैसा लगाइए इसमें हर एक में पैसा कम लगाइए, 40% के आसपास अपने एलोकेटेड बजट का सिर्फ 40% किसी स्टॉक में लगाइए, क्योंकि मार्केट बहुत ओवर वैल्यूड है, मैं हमेशा कहता हूँ। और कॉशन जो है stock market में वो बहुत बड़ी बात है, अगर आप कॉशस नहीं रहेंगे तो बहुत दिक्कत होगी, कभी मार्केट फॉल करेगा तो आपको बहुत नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। एक साथ पैसा मत लगाइएगा, जो भी पैसा लगाइएगा अभी 40% लगाइए, जब मार्केट गिरेगा तो वहाँ पर इसको एक्यूमुलेट करिए और आपको और बेहतरीन गेन मिलेगा।
तो GUJRAT GAS कहीं 400 के आसपास मिले तो इसको खरीदिए। और ये भी मिड कैप स्टॉक का सितारा है, नायाब सितारा है, इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं है। आने वाले समय में इसमें एक बड़ा मोमेंटम रहने वाला है। वीडियोस का नंबर मैंने सबका आपको बताया है, उन, उनको जाकर देखिएगा इसकी खासियत क्या है, क्यों इस तरह से इसमें ज़बरदस्त ग्रोथ हो रहा है। मैंने हर एक स्टॉक का इनडेप्थ एनालिसिस बताया है। इनडेप्थ एनालिसिस का एक प्लेलिस्ट भी है, उसमें भी जाकर आप चेक कर सकते हैं। तो GUJRAT GAS को आप 400 के आसपास खरीदिए। देखिए एक चौथे नंबर का स्टॉक जो मैंने अभी बताया आपको SKF, SKF ऑलरेडी भयंकर मोमेंटम में है और SKS, SKF जो है वो 2400 के आसपास आज चला गया है। कहाँ से? 1700 से उठकर सिर्फ 15 दिनों के अंदर अंदर। SKF का जो लाइफ हाई था वो 2300 के आसपास था, जो कि इसने 2020 के जनवरी के आसपास बनाया था और अब अभी इसने इस हाई को डिसिसिवली तोड़ा है। तो मुझे जो लगता है यहाँ से कम से कम 15 से 20 परसेंट का गेन मिलना चाहिए। तो अगर 2300 में अगर आप जोड़ें 15 परसेंट का गेन, तो यहाँ से मिनिमम 15 परसेंट बता रहा हूँ, तो यहाँ से जो मिनिमम बनता है इसका 2600 से लेकर 2700 तक इसका गेन बनता है। तो इसमें अभी भी अपॉर्चुनिटी है। अगर आप इसको खरीदते हैं और 2400 के आसपास है मिल रहा है ये, तो इसको ज़्यादा मत खरीदिए। अगर ये फिर कहीं नीचे डाउन में भी आपको आकर मिले, सपोज 2200 के आसपास, तो इंतज़ार करिए, अभी 40 परसेंट ही पैसा लगाइए। यहाँ से ऊपर जाकर अगर आपको प्रॉफिट दे देता है तो आप प्रॉफिट उठा लीजिए। तो 2400 से लगभग 2700 जाना मुझे करीब करीब तय लगता है, 2600 से 2700 के बीच के रेंज में। 5 परसेंट ऑलमोस्ट ऑलरेडी मूव कर चुका है अपने लेवल से, 2300 के लेवल से। 10 परसेंट के आसपास इसमें अभी मूव बाकी लगता है मुझे, तो एक बेहतरीन यहाँ पर गेन हो सकता है, इसको भी ध्यान में रखिए। और पाँचवें नंबर का जो स्टॉक मैं बताना चाहता हूँ आपको, पाँचवें स्टॉक की बात करना चाहता हूँ आपसे। पांचवा स्टॉक है शक्ति पंप। शक्ति पंप इस समय जो है ये इसने 445 का लेवल आज टच किया है। तो इसमें आ, अभी जो मुझे लगता है कम से कम इसको 500 का लेवल टच करना चाहिए, कम से कम बता रहा हूँ। तो यहाँ अभी कम से कम 10 से 15 परसेंट के लिए आप इसको खरीद सकते हैं। इसमें बढ़िया मोमेंटम है। ये 500 का लेवल बहुत ही कंजर्वेटिव दे रहा हूं मैं, यहाँ से कम से कम ये 600 का लेवल भी टच कर सकता है। क्योंकि मार्केट बहुत ओवर वैल्यूड है और मार्केट गिरेगा तो जाहिर है सारे stocks पे प्रभाव पड़ेगा, इसीलिए मैं कंजर्वेटिव टारगेट्स दे रहा हूँ। अदरवाइज इसको जाना चाहिए कम से कम छह सौ, 600 तक, और 600 तक का लेवल अगर इसने टच किया तो इसमें देखिए इसमें कम से कम 25 से 30 परसेंट का गेन आपको यहाँ से मिल जाएगा। तो इन पाँचों stocks को ध्यान पे रखिए। इसके अलावा मैं आप लोगों को थोड़ा कॉशन देना चाहूँगा। दो stocks बड़े ही ज़बरदस्त मैंने पहले से बता रखे हैं और उनमें बहुत बड़ा मोमेंटम मुझे दिखने, दिखने में आ रहा है थोड़े दिनों में। एक स्टॉक मैं बताऊंगा आपको NACL, इसमें जोरदार जो है ऑपरेटर्स खरीदारी कर रहे हैं, तो NACL को ध्यान पे रखिए। और दूसरा स्टॉक जो मैं बता रहा हूँ वो है JCT, जिस पर आज ही मैंने एक वीडियो डाला था। JCT एक पेनी स्टॉक है, लेकिन इसका पूरा डिटेल्ड एनालिसिस करके मैंने बताया आपको कि किस तरह यह आपको कम से कम तीन गुना से लेकर पाँच गुना तक गेन दे सकता है, और वो भी शॉर्ट टर्म में। इसीलिए इस दोनों को ध्यान पे बनाए रखिए। मेरे JCT वाले वीडियो को डेफिनेटली देखिए, आपको बहुत इंसाइट मिलेगा। बहुत कम लोग एक्चुअली पेनी स्टॉक देख के बहुत से लोग उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं देते, लेकिन मैं बता रहा हूँ आपको JCT में अच्छा मूवमेंट है। मैं खुद भी पेनी स्टॉक में ज़्यादा डील नहीं करता, लेकिन जब कोई मोमेंटम होता है तो उसको राइड कर लिया करता हूँ। तो JCT पर एक बार जाकर मेरे इस वीडियो को डेफिनेटली देखिएगा। और NACL पे भी ध्यान बनाए रखिए। NACL लगभग चालीस रुपये पर इस समय ट्रेड कर रहा है और JCT सिर्फ एक रुपये का पेनी स्टॉक है। यहाँ से ये तीन से पाँच रुपये तक जा सकता है, यानी कि three hundred to five hundred percent तक का गेन आपको JCT दे सकता है। और NACL की जहाँ तक बात है, चालीस से जो मैं इसका नेक्स्ट लेवल देखता हूँ 55 है, और यहाँ से जो आपका गेन परसेंटेज बनता है तीस से पैंतीस परसेंट का गेन परसेंट यहाँ पर मुझे दिख रहा है। ये मिनिमम टारगेट है, बहुत कंजर्वेटिव टारगेट है, फिर भी चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलता हूँ आप लोगों से एक ज़बरदस्त वीडियो में, एक नायाब वीडियो में कल फिर से। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए और खुश रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।